हाय एवरीवन, आज हम बात करेंगे कुछ अजीबो गरीब बातें जो कि आपने ना कभी सुनी और या फिर शायद आपके दिमाग में आई लेकिन आपने पूछा नहीं, क्योंकि पूछते हुए आपको अजीब सा लगा, शर्म आई। कुछ ऐसी बातें जो कि vagina की आपको पता ही नहीं है, योनि से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, वो आज हम डिस्कस करेंगे। कुछ लोगों ने कभी-कभी मेरे से पूछा, लेकिन लाइव सेशन में मैं जब जवाब देती हूँ तो बहुत से लोग सुनते हैं, बहुत से लोग नहीं भी सुन पाते। पहला पॉइंट, क्या vaginal discharge जो बनता है क्या वो vagina को क्लीन करने के लिए होता है? यस, ये है बॉडी का एक अपना मैकेनिज्म, क्योंकि vagina के अंदर बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं और it is an open sac, it is basically an open tube. एक तरफ से बंद है, एक तरफ से खुला हुआ है, तो क्योंकि एयर के कॉन्टैक्ट में रहता है, इन्फेक्शन जल्दी हो सकता है, तो अंदर कुछ हेल्दी बैक्टीरिया होते हैं जिनको हम डोडरलीन बैक्टीरिया बोलते हैं। डोडरलीन बैक्टीरिया का काम ये होता है कि आपकी हार्मोन जो ईस्ट्रोजन है उसके थ्रू ये बनते हैं, अंदर ग्लाइकोजन बनाते हैं और अंदर जो डिस्चार्ज बनता है वो उसको फ्लश करने के लिए होता है, यानी कि कोई भी गंदगी अगर vagina में जा रही है तो उसको फ्लश करने के लिए डिस्चार्ज बनता है। इसलिए अननेसेसरली डूशेस, परफ्यूम, शैम्पूज ये यूज़ नहीं करने, अनलेस कि आपके डॉक्टर रिकमेंड करें कि भाई आपको इन्फेक्शन है और आपको यूज़ करने की ज़रूरत है। सेकेंड पॉइंट, क्या आपकी डार्क कलर के अंडर क्लोथ्स यानी कि पैंटीज स्टेन होती हैं, यानी कि ये ब्लीचिंग एजेंट की तरह काम करता है? यस, क्योंकि vaginal discharge के अंदर एसिडिक मटेरियल होता है। एसिड कौन सा होता है? Lactic acid. जो लोग साइंस पढ़ते हैं उनको पता होगा कि ग्लाइकोजन जो होता है एक तरह का शुगर होता है जो कि आपकी वेजाइनल सेल्स बनाते हैं, और ये जो बैक्टीरिया है डोडरलीन बैक्टीरिया, ये इस ग्लाइकोजन को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करता है। क्योंकि vagina का पीएच, यानी कि पीएच क्या होता है, एक केमिकल वैल्यू होती है जो बताती है कि जो लिक्विड है, जो फ्लूइड है वो एसिडिक है, बेसिक है या फिर न्यूट्रल है। तो जो vagina का एसिडिक मटेरियल होता है, जो, अ, जो डिस्चार्ज आता है that is acidic because of lactic acid. उसकी वजह से आपके जो अंडर क्लोथ्स हैं उनमें ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है। तो कुछ दिनों के बाद आपको देखेगा कि जो आपकी डार्क कलर की जो पैंटीज़ हैं वो स्टेन होनी शुरू हो जाती हैं। So that is very very normal. और ये चीज़ आपने देखी होगी यंग लेडीज़ में, यंग गर्ल्स में, और वो लोग कभी पूछते नहीं हैं, उनको लगता है पता नहीं पीरियड्स का स्टेन था या फिर कुछ और था। बेसिकली कपड़ा ख़राब नहीं हो रहा है, आपके कपड़े में कोई दिक्कत नहीं है, मटेरियल में कोई दिक्कत नहीं है, it is your vaginal discharge जो कि ईस्ट्रोजन कंटेंट की वजह से ज़्यादा बन रहा है, उसमें एसिड है और वो आपके कपड़ों के कलर को चेंज कर रहा है। तीसरा पॉइंट, क्या vagina में जो ब्लड होता है, जो कलेक्टेड ब्लड होता है, वो ब्राउन कलर का क्यों हो जाता है? बेसिकली आपको जब पीरियड्स आते हैं, जब पीरियड्स बंद होने वाले होते हैं या शुरू होने वाले होते हैं, तो आपको शुरू शुरू में ऐसा लगता है ब्राउनिश डिस्चार्ज आ रहा है। अब वो ब्राउनिश जो कलर का डिस्चार्ज है वो यूट्रस से नहीं आ रहा है, क्योंकि यूट्रस के अंदर जो ब्लड है वो रेड कलर का ही होगा। अब वो vagina में आके जब वो थोड़ा बहुत होता है, तो क्योंकि vagina बहुत रूमी होता है, स्पेशली जो मोटी लेडीज़ हैं, जो हैवी लेडीज़ हैं, उनके vagina में काफ़ी स्पेस होती है, तो वहाँ जाके वो ब्लड कलेक्ट हो जाता है। अब वो ब्लड कलेक्ट होने के बाद थोड़े दिनों के बाद, क्योंकि अंदर एसिड है, ग्लाइकोजन है, ग्लाइकोजन लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, तो वो ब्लड सेल्स को तोड़ देता है और वो रेड कलर ब्राउन में चेंज हो जाता है। तो बेसिकली जो आपको ब्राउनिश डिस्चार्ज आ रहा है vagina से, वो यूट्रस से नहीं आ रहा है, वो vagina में जो कलेक्टेड ब्लड है जो कि बाहर नहीं आ पाया क्योंकि थोड़ा सा ही था तो अंदर कलेक्ट हो गया, किसी स्पेस में चला गया, तो वहाँ से जब वो निकलता है तो ब्राउनिश लगता है। कभी-कभी आप यूरिन पास करते हैं तो आपको लगता है ब्राउनिश डिस्चार्ज आ रहा है, that is क्योंकि आप जब बैठते हैं वॉश करने के लिए, यूरिन करने के लिए, तो आपको साथ में यूरिन के साथ या फिर जब आप अपने आप को पानी से वॉश करते हैं तो उसके साथ जो अंदर कलेक्टेड ब्लड है वो बाहर आता है और वो क्योंकि ब्राउन कलर का होता है तो आप डर जाते हैं कि ब्राउन कलर का कैसे आ रहा है। इवन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी कभी-कभी अगर छोटा-मोटा कोई कैपिलरी बर्स्ट हो गई अंदर अंदर कुछ, या तो इंटरकोर्स के समय या व्हाट एवर अंदर की तरफ से कोई कैपिलरी बर्स्ट हुई, तो वो क्योंकि बहुत थोड़ा सा होता है, बूंद बूंद होता है, वो अंदर कलेक्ट हो जाता है और वो बाद में ब्राउन कलर से निकलता है और आप डर जाते हैं कि ये क्या हुआ। चौथा पॉइंट, क्या vagina के अंदर एयर ट्रैप होके आवाज़ आ सकती है? यस, इसको बोलते हैं गैरुलस vagina. बड़ा अजीब सा वर्ड है और बहुत कम लोगों ने इस चीज़ को एक्सपीरियंस करा होगा, बट कभी-कभी जैसे आप फाट करते हैं, जैसे आपको गैस पास होती है, कभी-कभी vagina के अंदर से भी गैस की आवाज़ आती है। कारण ये होता है कि वो एक हॉलो ट्यूब है, एक you can say blind tube है, बाहर की तरफ ओपन है, अंदर की तरफ वो बंद है। तो उसके अंदर कभी कोई एयर ट्रैप हो जाए या कुछ और चीज़ ट्रैप हो जाए, आपने अपने आप को वॉश किया है, डूशेस करे हैं, वाटर ट्रैप हो जाए, तो उसको निकलने का रास्ता एक ही है, जहाँ से एंटर किया वहीं से निकलेगा। तो निकलते समय, उठते बैठते समय जब आप उठेंगे, सडनली जब वो खुलेगा या कंप्रेस होगा तो एक अजीब सी आवाज़ आएगी, गड़गड़ाहट सी, और आपको लगेगा ये क्या हुआ। ओके, तो इसको बोलते हैं गैरुलस vagina. और vagina के अंदर से आवाज़ आना बहुत नॉर्मल है, स्पेशली जो ओबीज लेडीज़ हैं। पांचवा पॉइंट, जब आप बाथ टब में जाते हैं, आपको लगता है कि vagina में बहुत ज़्यादा फ्लूइड भर जाएगा और मैं आ, अंदर उसको सक कर लूँगी, मोटी हो जाऊँगी, ऐसा नहीं है। ठीक है, बड़ी अजीब सी बात है, कुछ लोग हंस भी रहे होंगे इसको सुनते हुए, बट एक्चुअली इस तरह के सवाल आते हैं मेरे पास। ऐसा नहीं है, vagina कुछ अंदर एब्जॉर्ब नहीं करता है। वही जैसे सेक्स करते हैं, सीमन जाता है अंदर, वो एब्जॉर्ब नहीं होता है, उसको बाहर आना है क्योंकि वो अंदर ब्लाइंड एंड है, वो एक ब्लाइंड सैक है, अंदर जाएगा, उसके अंदर के जो सीमन के अंदर के जो स्पर्म्स होते हैं, क्योंकि वो मोटाइल होते हैं, वो ऊपर चढ़ जाते हैं, बट सीमन तो पानी है, उसका तो बाहर आना ही आना है। इसी तरह से जब आप बाथ टब में लेटते हैं और अंदर पानी जा रहा है तो वो कहीं नहीं जाएगा, वो अल्टीमेटली बाहर आएगा। हाँ, हो सकता है थोड़ा बहुत यूरिन के रास्ते चला जाए, क्योंकि यूरिथ्रा के अंदर कभी-कभी आप बहुत देर तक अपने आप को डिप करेंगे तो वो यूरिन के रास्ते अंदर जा सकता है। हालांकि कोई भी अंदर जाने वाला मैकेनिज्म किसी चीज़ में होता नहीं है, क्योंकि ये जितने भी स्फिंक्टर्स हैं, जितने भी आपके जो पैसेजेस हैं जो यूरिन को बाहर निकालते हैं या फिर vaginal discharge को बाहर निकालते हैं, इनमें अंदर सक करने की कोई पंप नहीं लगा हुआ है, कोई ऐसा कोई वॉल्व नहीं है जो इनको अंदर सक कर ले। बट आप बहुत देर तक अपने आप को डिप करके रखेंगे तो थोड़ा बहुत यूरिनरी जो ब्लैडर है उसके अंदर आपको सेंसेशन आएगा कि आपको यूरिन लग रहा है। ठीक है, तो इस तरह के जो सवाल होते हैं कि मैं अंदर सक कर लिया और मैं मोटी हो गई या पानी भर गया, ऐसा कुछ नहीं होता है। छठी चीज़, जब आपको ब्लड नहीं आता है, यानी कि आपको पीरियड्स कम आते हैं, तो आप बोलते हैं मैं मोटी हो रही हूँ। ये एक बहुत बड़ा मिसनोमर है, वहम है, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके पेट में ब्लड भर रहा है और आप मोटे हो रहे हैं। हर पीरियड में 50 एमएल से ज़्यादा ब्लड नहीं निकलता। 50 एमएल आपको पता नहीं कितना होता है, इतना सा होता है 50 एमएल। 50 एमएल की एक सिरिंज देख लेना हॉस्पिटल में जाके, इतना सा ब्लड निकलता है पूरे चार पाँच दिन पीरियड में। मैक्सिमम 80 एमएल यानी कि 100 एमएल, 80 से 100 एमएल। अब वो अगर ब्लड अंदर कलेक्ट हो रहा है तो आप मोटे कैसे होंगे? पहली बात तो कलेक्ट उन बच्चों में होता है जिनकी vagina की ओपनिंग बंद होती है, जिसको इम्परफोरेट हाइमन बोलते हैं। तो उसमें तो बहुत पहले पता चल जाता है, 12-13 साल की एज पे पता चल जाता है कि भाई रुकावट है, उसको काट के ठीक करना पड़ता है। अगर आप ऑलरेडी इतने दिनों से मेंस्ट्रुएट कर रही हैं, इतने महीनों से, तो आपका अगर ब्लड नहीं आ रहा है बाहर तो उसका कारण वो अंदर बन ही नहीं रहा है। यूट्रस के अंदर, बच्चेदानी के अंदर जो ब्लड बनना चाहिए, जो एंडोमेट्रियम झड़ना चाहिए, हार्मोन्स की वजह से वो कम बन रहा है, कम बन रहा है तो इससे कम निकल रहा है, उसकी वजह से आपका पेट नहीं फैलेगा, कमर नहीं फैलेगी, ऐसा कुछ नहीं होगा, अंदर कुछ नहीं भर रहा है। हो सकता है उल्टा इफेक्ट हो कि आप मोटी हो रही हैं, आपके हार्मोन्स गड़बड़ा रहे हैं, फैटी टिश्यू के अंदर ईस्ट्रोजन कन्वर्ट हो जाता है, एंड्रोजन कन्वर्ट होता है ईस्ट्रोजन के अंदर, उस वजह से कई बार एग नहीं बनता, उस वजह से कई बार पीरियड नहीं आता, क्योंकि अंदर की लाइनिंग कम बनती है और ठीक से महीने महीने झड़ती नहीं है। तो उल्टा इफेक्ट हो सकता है। मोटापे की वजह से पीरियड ना आए समझ में आता है, पीरियड नहीं आने की वजह से आप मोटे हो रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। लास्ट पॉइंट आज का कि अगर आपको vagina mein infection है या फिर आपने कॉपर टी लगवाई और आपको बाई चांस उसकी वजह से इन्फेक्शन हुआ, तो क्या वो इन्फेक्शन यूरिन के रास्ते अंदर जा सकता है? पहली बात तो इसका आंसर येस भी हो सकता है और नो भी हो सकता है। क्यों? जो लोग ऑलरेडी बहुत प्रोन हैं, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया, क्योंकि यूरिन और vagina का रास्ता बिल्कुल पास-पास है, तो ये इन्फेक्शन आपस में क्रॉस इन्फेक्शन हो सकता है। स्पेशली अगर आप बहुत ज़्यादा प्रोन हैं, आपको पानी कम पीने की आदत है, और या फिर आपका मोटापा इतना ज़्यादा है कि आप अपने आप को ठीक से क्लीन नहीं कर पा रहे हैं। बहुत से लोग अपने पॉटी के रास्ते को भी ढंग से क्लीन नहीं कर पाते because of मोटापा, डर के मारे या जो भी रीज़न है, या फिर इचिंग की वजह से। तो हाँ, पहली बात तो ऐसे केसेस में वेजाइनल इन्फेक्शन और यूरिन इन्फेक्शन साथ-साथ हो सकता है। कुछ लोग ये भी बोलते हैं मुझे कॉपर टी लगी उस वजह से मुझे बार बार यूरिन आता है। कॉपर टी यूट्रस में लग रही है, आपके ब्लैडर में यानी कि पेशाब की थैली में कॉपर टी नहीं जा रही है, तो ये मिसनोमर है कि भाई कॉपर टी की वजह से मेरे को यूरिन इन्फेक्शन हो रहा है। बट ये हो सकता है कि कॉपर टी की वजह से आपका vagina का इन्फेक्शन हुआ बिकॉज ऑफ हाइजीन प्रॉब्लम, या फिर आपने आ, आप इतने ज़्यादा प्रोन हैं, आप अपने आप को ठीक से क्लीन नहीं कर रहे हैं, ये सारी बातें हम पिछली बार डिस्कस कर चुके हैं। तो उस वजह से आपको क्रॉस इन्फेक्शन यूरिन में हो सकता है, बट ओनली बिकॉज कि कॉपर टी लगाई है उस वजह से मेरे को यूरिन इन्फेक्शन हो रहा है, ये गलत है, क्योंकि यूरिन का रास्ता अलग है, वहाँ कॉपर टी नहीं जा रही है, कॉपर टी आपके बच्चेदानी के अंदर है, और जनरली कॉपर टी की वजह से इन्फेक्शन नहीं होता है, सिर्फ ब्लीडिंग प्रॉब्लम हो सकती है। सो, आज के लिए इतना ही। ये कुछ पॉइंट्स मैंने निकाले थे जो कि मैं दिख रही हूँ बहुत सालों से सुन रही हूँ, पढ़ भी रही हूँ और बहुत से लोग हैं जो पूछ नहीं पाते हैं, दबी आवाज़ में पूछते हैं। 21-22 साल हो गए मुझे प्रैक्टिस करते हुए, तो मुझे लगा आज इस तरह का एक वीडियो बनाना चाहिए। गैरुलस vagina क्या होता है और vagina की डिस्चार्ज की वजह से पैंटीज़ क्यों स्टेन हो जाती हैं, कलर क्यों चेंज हो जाता है, ये सब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। आप अपने बच्चों को, अपनी बहनों को, अपनी भाभियों को बता सकते हैं कि भाई हाँ, ये प्रॉब्लम नॉर्मल होती है, ये कोई डरने वाली बात नहीं है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करिएगा, बाकी लोगों को भी इससे नॉलेज मिलेगी और लाइक का बटन ज़रूर दबा देना। Thank you very much.